गुरुवार के कारोबार में रुपए ने डॉलर के मुताबिक बहत्तर का आंकड़ा पार कर लिया है। दोपहर एक बजकर छह मिनट पर रुपए डॉलर के मुताबिक बहत्तर दशमलव शून्य चार पर कारोबार करता दिखा। आपको बता दें कि बीते दिन रुपए ने डॉलर के मुताबिक इकहत्तर दशमलव नौ पाँच का स्तर भी छू लिया था। वहीं विशेषज्ञ मानते हैं कि सितंबर महीने में रुपया चौहत्तर का आंकड़ा भी छू सकता है। बड़े आर्थिक सलाहकार बताते हैं कि अगर सितंबर तिमाही की बात करें तो रुपया तिहत्तर दशमलव छः सात से लेकर चौहत्तर की रेंज में कारोबार करता नजर आ सकता है। वहीं अगर साल 2018 की बात करें तो रुपया 75 का स्तर भी छू सकता है। एक रिसर्च में रुपए के गिरावट के बारे में बताया गया है और जिसके कारण है चीन और अमेरिका के बीच जारी ट्रेड वॉर से डॉलर मजबूत हो रहा है, जो कि सीधे तौर पर रुपए पर असर डाल रहा है। वहीं दूसरा कारण है कि आरबीआई अभी तक करीब 22 बिलियन डॉलर का फॉरेक्स रिजर्व का इस्तेमाल कर चुका है ताकि रुपए की स्थिति संभले, लेकिन हालत अभी भी नहीं सुधरी है। तीसरा कारण, स्टॉक मार्केट में भी तेजी जारी है, जिससे एफआईआई प्रॉफिट बुकिंग कर रहे हैं और बाजार से डॉलर खींच रहे हैं। वहीं क्रूड की बढ़ती कीमतें भी रुपए की इस स्थिति के लिए जिम्मेदार हैं। रुपए के कमजोर होने से आम आदमी पर सीधा असर पड़ रहा है। इससे विदेश यात्राएं भी महंगी हो रही हैं। रुपए के कमजोर होने से अब विदेश यात्रा आपको थोड़ी और महंगी पड़ेगी, क्योंकि आपको डॉलर का भुगतान करने के लिए ज़्यादा भारतीय रुपए खर्च करने होंगे। वहीं जिन लोगों के बच्चे विदेश में पढ़ रहे हैं उनकी फीस में भी बढ़ोतरी हो जाएगी, क्योंकि डॉलर के मुताबिक उन्हें अब ज़्यादा पैसा देना पड़ेगा। वहीं डॉलर के मजबूत होने से मार्केट में महंगाई भी बढ़ेगी। बहरहाल आगे देखना होगा कि डॉलर के मुताबिक रुपया बढ़ता है या गिरता है, लेकिन फिलहाल तो रिपोर्ट्स यही बता रहे हैं कि रुपया लगातार डॉलर के मुताबिक चढ़ता जा रहा है।